Assalamu alaikum to everyone and welcome to my youtube channel तो आज का जो हमारा topic है जो हम पढ़ने वाले हैं वो है dihybrid cross के बारे में तो इससे पहले मैंने आपको lecture दिया था about monohybrid cross के बारे में और उसके basis पे हमने दो laws हमने नहीं mendel ने निकाले थी वो laws law of dominance and law of segregation में पढ़ा था यह जो इस lecture में हम क्या पढ़ेंगे about third law of mendel's law of inheritance जो mendel ने तीसरा law दिया था जो की law of independent assortment था उसके बारे में पढ़ेंगे लेकिन उससे पहले कोई भी जब result आता है तो उसको करने के लिए उसको उस result को लाने के लिए हमें कुछ experiments करने पढ़ते हैं तो mendel ने यह ही किया, mendel ने कुछ experiments किये लेकिन इस ताइम उसने dihybrid cross किया और dihybrid cross के basis पे उसले third law निकाला जिसका नाम था law of independent assortment तो पहले हम दिखते हैं dihybrid क्या होता है तो इससे पहले मैंने आपको बताया था मोनो hybrid के बारे में, मोनो hybrid में मैंने आपको बताया था कि इस तरह से mendel ने क्रॉस क्या था ठीक है और जो पहली generation आई थी वो इस तरह से आई थी यहां पे आप देख लो जो f1 generation है वो hybrid है लेकिन mono है एक इसमें एक hybrid निकल रहा है इसमें एक hybrid बन रहा है नंबर आफ आफ सिप्रिंग्स किते थे no doubt number आफ आफ सिप्रिंग्स थे चार लेकिन यह जो था यह एक ही hybrid है ना TT hybrid क्या होता है दो अलग अलग जो genes है जो combine करके यहां पे बैठे है इनको hybrid कहा जाता है अलग अलग genes है इसमें लेकिन एक ही hybrid बना था यह लेकिन अब हम कुछ नया स्टार्ट करते है ठीक है मैंडल ने दो प्लांट्स लेए पी प्लांट्स में जिसमें उसने दो करेक्टर्स को स्टडी किया दो करेक्टर्स देखे इस एक एक round seed round seed थे उसमें पी में और yellow color के seed थे उस पी प्लांट में उसको क्रॉस किया दूसरे प्लांट के साथ जिसमें wrinkled थे क्या थे wrinkled इसमें round थे और yellow round थे इसमें seeds और क्या थे yellow seeds थे लेकिन इसमें इसमें dominant characters है इसलिए हमने इसको capital form में लिखा और यह जो है recessive characters है इसलिए हमने इसको small letters में लिखा है ठीक है अब आता है law second law second law क्या कहता है कि जो gamits है fertilization से पहले उनको separate होना होता है तो यह separate हो जाएंगे इस तरह से ry ry ठीक है उस time हमने एक ही character देखा था इस time दो character है round with yellow wrinkled with green ठीक है इस time दो character है ठीक है अब इन दोनों को इन दोनों को cross किया जाएगा तो जो f1 generation बनेगी वो क्या बनेगी वो बनेगी र र य य ठीक है यह भी hybrid बना लेकिन mono hybrid and di hybrid में आपको कुछ difference नजर आया difference यह है कि वहाँ पर एक ही hybrid था और यहाँ पर कितने hybrid बन रहे हैं दो एक तो यह एक तो यह ठीक है दो hybrids बन रहे हैं इसी लिए इसका नाम इस cross को कहा गया di hybrid cross यह clear हो गया आपको कि इसको di hybrid cross क्यों कहा जाता है यहां तक clear है इसके बाद दूसर स्टेप क्या है हमने cross करना है selfing करनी है तो इस तरह से हो जाएगा यह लेकिन अब यहां पर तो gamets बन गए अब इसके भी gamets जो है separate होंगे अब यह जो है यह पहली generation ठीक है पहली generation को हमने selfing करवाई आप देखते हैं इसके gamets बनेंगे ठीक है अब देखो अब यहां पर ध्यान से एक बास समझना यह जो है जब इसकी gamets बनेंगे जब इसकी gamets बनेंगे यह mono hybrid जिस तरह से mono hybrid cross में देखा हमने simply gamets बन गए उस तरह से नहीं है उतना simple नहीं है यहां पर देखो यहां पर चार four kisses बनते हैं वो कैसे देखो यह जो r है यह इसके साथ भी बना सकता है ऐसे gamet सब्सक्राइब यह जो है स्मॉल और इससे यह जो है स्मॉल और इससे क्योंकि यहां पर दो करेक्टर्स हैं ठीक है दो करेक्टर्स हैं तो जो chances हैं जो gamet बनने के chances हैं वो चार हैं या तो आर वाई के साथ मिलेगा सब्सक्राइब करें वाई के साथ मिलेगा यह тр जो थर्ड रा है यहाई से डिराइब हो ज़ाएगा इस तरह से सेम यहां पे ब मियंत भी इसी तरह के गैमिट्स चार जो है वह प्रोड्यूस हो जाएगे लिए कि है अश्विपॉटक बनाएग़ अच्छ के इस तरह से ए इस यह जो gamet से इनके साथ fuse करेंगे यह एक plant , यह दूसरा plant यह इसके gamet है यह इसके gamet . यह इसके gamet से अब यह gamet से आपसी फूस करेंगे अब चुहाए, mindal को यह देखना था कि after fusion जो है जो next generation होगी , जो F2 generation होगी उसमें percentage क्या रहेगी, round कितने होंगे, wrinkle कितने होंगे, वो सब हम देख लेंगे, प्यूनर स्केर में, तो यह पिलिए मुझे रापतर ना पढ़ेगे, यहाई से हमारा तीसा लॉबी, generate होता है कौन सा, और एंडीपेंडर्डेंट्ट्रा, यह इन पर किसी का दबाव नहीं है कि यह इसी के साथ जो है गयमिट बनायाई इसी है, यह इंडीपेंडर्डेंट्री असौर्ट हो जाते हैं, तो यह देख रहोंगे, यह है डेफिनेशन ओफ थर्डर्ड़ की, अलेलेल उफ जीने लोके इसके साथ हो सकता है यह इसके साथ भी जा सकता है इसके साथ भी जा सकता है यहां पि जा सकता है इसके लिए इंडिपेंडेंटस है यहां पे जा सकता है हम देखते हैं प्यूनेट स्क्यार में किस तरह से फटलाइजेशन होती है और इनका क्या रेश्यू रहता है इसके साथ है यहां आ ही देखो यह है प्यूनेटस स्केर हमारा रेडि है और साइट पी मैंने इस प्लांट की गैमिट्स लिख लिए आ और इस काम करता है फ्यूस करता है तो यह इस तरह से कंपिनेशन बनेगी आर आर वाई वाई चीक है आर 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 वाई इस तरह से आर आर वाई आर वाई यह तो और थाड़ा कंप्लाइस होता जाएगा तरह आर यह ञता है फिए यह हमारा कंप्लीट हो गया, अब देखूं सबसे पहले हम यह कंप्लीट करते हैं, यह कितने हैं राउन cucumber कितने हैं पहले हम देखते हैं, हमारे पास जो पहला प्लीट हैर राउन Mercator जो राउन भी है और यलो भी है एक तो हो गया यह, round yellow, यह भी round yellow है, क्यों? यह जो है recessive gene, यह consider नहीं होगा, क्योंकि यह recessive है, जो इसका dominant character, वो है y, yellow, तो यह जो है, यह consider होगा, वोगे दो, यह भी है, देखो, इसका dominant r है, और यह dominant y है, capital y, three, यह भी dominant दोनु है, यह भी क्या, इसका जो phenotype, इस plant की शकल कैस होगी, इसकी जो seeds होगे, वो round होगे with yellow color, चार होगे, यह भी होगा, same, एक, दो, तीन, चार, पांच, यह नहीं होगा, देखो, यह round होगे, लेकिन जो color of the seeds होगा, वो क्या होगा, वो green होगा, क्योंकि यहां पर यह जो है, that is, यह recessive character express हो रहा यहां पर, दोनु में, तो यह रहे हम देते हैं, यह, again, जो है, round yellow, यह नहीं, round yellow, round yellow, round yellow, ठीक है, अब कितने आ गए है, round yellow वाले, यह आ गए, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, कितने आ गए, nine आ गए, अब हम देखते हैं, यहां इसे, मतलब, simple हो जाएगा, round green, जो seeds, round तो है, लेकिन green है, that means, r है, मैं आप यहां पर यह दिख रहे देगा, r है, लेकिन small y इनका जो है, character जो है, वो express हो रहा है, gene इनका small y express हो रहा है, अब देख रो, यह आ गया, round green, एक, यह भी आ गया, round green, देख डॉमिनेट यहां पर कोई से gene express हो रहा है, r, capital r, और यहां पर क्या express हो रहा है, यह वाला, small y, जो की green, green color show कर रहा है, एक, दो, यह दो, यह दो, यह दो, यह हम consider नहीं करें, यह small or, small or मतलब wrinkled, हम round देख रहे हैं, round green, तो round यह वाला आ गया, 3 आ गये, 3 आ गये हमारे पास, तो round green कितने आ गये हमारे पास, 3, अब हम देखते हैं, round yellow भी हो गया, round green भी हो गया, अब हम देखते हैं, wrinkled, अब हम देखते हैं, जो wrinkled है, जो किस से हमने denote किया है, small y से, small, टेक है, यह हो गया, capital R, यह हो गया, capital R, यह जो yellow है, यह हमने किया है, with y से, यह small y से, wrinkled yellow, मतलब जो gene है, वो इस तरह का होना चाहिए, capital Y, तो देखते हैं, कों को देखते हैं, यह देखो, यह आगया wrinkled, small r, हमने denote किया था, small r को with wrinkled से, 1, 2, 3, 1, 2, 3, यह नहीं हो सकता है, क्योंकि यह आपे yellow आ रहा है, तो small y क्या है, small y को हमने denote किस के रखा है, green के लिए, तो यह कितने हमारे पास है, यह हमारे पास आ गए, 3, फिर आती, last type of combination, वो कुन सी हो गई, wrinkled, वो हो गई, wrinkled, green, यह मतलब इसमें जो gene है, उसको हमने denote किया r से, और green को किसे किया small y से, तो इस तरह की combination आपको कहां दिखाई गे रहे से, इस वाले में, तो यह कितना है, 1, 2, मैं आपको पहले का, जो recessio जो है, वो अपने express नहीं हो पाते हैं, पहली generation में तो express नहीं होते हैं, बड़ second generation में express हो जाते हैं, तो हमारा जो genotype का ratio मैं नहीं बुह रही हूं, क्यूंकि जारत की है, हम phenotype भी पढ़ते हैं, phenotype ratio भी पढ़ते हैं, और exam में पूछा भी जाता है, यह phenotype ratio, तो phenotype ratio जो हमें दिखाई दे रहा है, जब मेंडल ने यह सब क्रॉस किया, जब मेंडल ने यह सब क्रॉस किया, डाय हाइबिड क्रॉस किया, फिर फील्ड में गया, उसने क्या देखा, उसने नो प्लांट ऐसे देखे, जो कि, जिनके जो seeds हैं, क्योंकि इस टाइम जो focus किस पे था, focus था उन characters पे, किन characters पे, seeds पे, जो कि round है and yellow है, तो उसने देखा, उसने वो निकाले मटर के बीच देखा, अच्छा यह round है, इसमें यह है, तो यह 9 plants आ गये हैं, लिख लिए उसने diary पे 9, फिर और भी उसने चानबीन की, उसने देखा, अच्छा round है, कुछ plants पे round देखे, लेकिन उनका color green था, क्या था, green था, तो यह ही हुई ना hybridization, mixing of the characters, क्या है, दो parents के character, जो है, वो mix है, जैसे humans में होता है, अगर आपके father, जो है, उनका color fear है, जो mother है, उनका color थोड़ा सा wheatish है, ठीक है, तो हो सकता है, बच्चे में वो color आजए, जो ना जादा fear हो, जो ना जादा wheatish हो, एसी combination भी आ सकती है, humans में भी, तो जब इसने देखा, उसमें देखा, अच्छा number three है, तीन ही है, ठीक है, फिर वो और उसने देखा, और search हमारी, तो उसने देखा, कि कुछ seed जो है, वो wrinkled है, ठीक है, wrinkled है, लेकिन green है, फिर देखा, उसने count किया three, okay, उसने diary पे लिए three है, फिर जब है, एक ड अच्छा number three है, तो इस basis basis ने ही ratio बना गया, और जो यह law जो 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 बनाया, law of independent assortment मैं आपको पहले ही बताया कि किस तरह से जो है, जो gamits है, वो assort हो जाते है, independently assort हो जाते है, जो jeans present होते है, किस तरह से एक बुस्तर के साथ, assort हो जाते है, वो मैं हमने जो die hybrid clause जो है, और जो third law है, वो हमने complete कर दिया, अब जो next lecture आएंगे, उसमें हम पढ़ेंगे इनकी exceptions, जो हमने यह पढ़ा, जो हमने यह पढ़ा, जो इन तीनो laws में, जो exceptions होंगी, जो co dominance है, linkage है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि science में, जो भी कोई law देता है, कुछ भी देता है वो बिल्कुल 100% accurate हो, exceptions आती रहती है, क्योंकि जैसे मैं आपको बताती हूं कि, जैसे plants जो है, वो जो है, वो चलते नहीं है, उनके हाथ पाउन ही होते हैं, मन्स की तरह, लेकिन जब आगे-ागेते होगी, कुछ exceptions हैं, plants में भी, कुछ unicellular ऐसे organism हैं, जो कि plant kingdom में आते हैं, जिन में फ्लैजला होता है, जो कि movement करते हैं, ठीक है, यह आती है exceptions, तो exceptions जो है, science में, almost हाजग आती है, तो उन ही exceptions के बारे में हम, जो next lectures आएंगे, इंशाला, उनके बारे में पढ़ेंगे, so thank you, and if you like this lecture, this video, then please subscribe this channel, thank you.